राधे राधे Shree ji ki kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही परफेक्ट ये बेसन की बर्फी लेकर आए हैं। ये बेसन की बर्फी खाने में बहुत ही सॉफ्ट है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस को हमने ऑन कर लिया है। फ्राई पैन में आधा कप देसी घी डाल देंगे। चम्मच से बताएं तो ये खाने वाली चम्मच से छः चम्मच देसी घी है। अब घी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देते हैं। तो ये देखिए घी मेल्ट हो गया है। ये हमने एक कप बारीक वाला बेसन छान कर लिया है। अब बेसन को लगातार लो फ्लेम पर भूनना है। जब तक भूनेंगे जब तक बेसन का कलर हल्का ब्राउन नहीं हो जाता। बेसन को लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनना है। जब तक भूनना है जब तक बेसन घी ना छोड़ दे। तो आप देख सकते हैं बेसन ने घी छोड़ दिया है, लेकिन अभी बेसन अच्छी तरह से भुना नहीं है। अभी इसे भूनने में कम से कम दो तीन मिनट का टाइम और लगेगा। तो आप देख सकते हैं बेसन का कलर चेंज हो गया है। बेसन को भूनते हुए हमें दस मिनट का टाइम लगा है। अब इसी स्टेज पर हम एक कप डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे कम से कम दो मिनट तक चलाते हुए। तो इससे क्या होगा, ये अच्छे से भुन भी जाएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा बर्फी में। तो ये देखिए कोकोनट पाउडर भी भुन गया है। दो मिनट हो गए हमें इसे भूनते हुए। अब हम इसमें आधा कप खोया डाल देंगे। खोए से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बर्फी में। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कम से कम दो मिनट तक और अच्छे से मिक्स करना है आपको। तो इस तरह से आप खोए को दबाते हुए अच्छे से मिक्स कर लें। तो ये देखिए सारी चीज़ें हमारी अच्छे से भुनकर तैयार हो गई हैं। गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देते हैं। अब चलिए इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अगर आप इस तरह से बर्फ़ी बनाएंगे तो ये बर्फ़ी आपकी बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही परफेक्ट बनेगी। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये हमने बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे ली है। अगर आपके पास कोई थाली हो तो आप उसमें भी बर्फ़ी अच्छे से जमा सकते हैं। अब हम देसी घी से ग्रीस कर देंगे इसमें ब्रश से, जिससे कि जो बर्फ़ी है हमारी बहुत आसानी से निकल सके। ये हमने बटर पेपर लिया है। अब हम बटर पेपर को इस तरह से लगा देंगे और हल्का सा देसी घी बटर पेपर के ऊपर ग्रीस कर देंगे। इससे बर्फ़ी बहुत आसानी से निकल जाती है। तो चलिए ये तैयारी तो हमारी हो गई है। अब हम इसको रख देते हैं साइड में।
अभी हमने गैस को ऑन नहीं किया है। फ्राई पैन में आधा कप हम पानी डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हरी इलायची पाउडर डाल देंगे। दो तीन बूंद हम रेड फ़ूड कलर डाल देंगे इसमें। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चलिए गैस को ऑन कर लेते हैं। तो ये देखिए गैस को हमने लो फ्लेम पर रखा है। अब चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए एक कप चीनी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब चीनी को जब तक पकाएँगे, जब तक चीनी गाढ़ी नहीं हो जाती है, मतलब एक तार की चाशनी नहीं बन जाती है, तो इसे चलाते हुए कम से कम हमें पाँच से सात मिनट का टाइम लगा है। आप देख सकते हैं चीनी साइड साइड से जमने लगी है। और ये देखिए स्पैचुला से हम आपको दिखा रहे हैं तो एक तार की चाशनी दिख रही है आपको। गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देते हैं। अब हमने जो मिश्रण बनाकर रखा था वो हम इसमें डाल देंगे। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। अब अच्छे से इस तरह से मिक्स करना है। तो ये देखिए जब आप इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये अपने आप ठीक होने लगेगा। अब हमने जो बर्फ़ी वाली ट्रे में बटर पेपर लगा कर रखा था ग्रीस करके, अब इस तरह से बैटर को सारा हम डाल देंगे। अब स्पैचुला से अच्छी तरह से सेट कर देते हैं। दतिया में हम पीताम्बरा माई के दर्शन करने गए थे तो वहाँ पर हमने ये बर्फ़ी प्रसाद के रूप में खाई थी, जो आप लोगों के साथ शेयर की है। आप ज़रूर ट्राई करके देखें, आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।
अब हम।
काजू पिस्ता बादाम से थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे इसे, जिससे ये बर्फ़ी देखने में भी अच्छी लगे और खाने में भी सबको अच्छी लगे। अब हम इसको इस तरह से दबा देंगे, जिससे ये काजू पिस्ता बादाम अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब हम इसको एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए हमने पंखे की हवा में एक घंटे के लिए रख दिया था, ये अच्छे से सेट हो गई है। अब चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही परफेक्ट बनी है और ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। आप ज़रूर बनाकर देखिए, आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए बहुत आसानी से निकल भी जाती है ये। अब चलिए सर्व कर लेते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Shree ji ki kitchen के चैनल ko subscribe करना ना भूलें। कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। अब हम आपको बर्फ़ी तोड़कर दिखाते हैं। तो ये देखिए अंदर से कितनी सॉफ्ट है।